आईपीएल फेज टू में आज दिन का दूसरा मुकाबला राजस्थान रॉयल्स और चेन्नई सुपर किंग के बीच खेला जा रहा है। मैच की शुरुआत आरआर के टॉस जीतकर गेंदबाजी करने के साथ हुई। पहले खेलते हुए सीएसके ने एक सौ नवासी पे चार का स्कोर बनाया। टॉस गंवाकर पहले खेलते हुए ऋतुराज गायकवाड़ और फाफ डुप्लेसी ने सैंतालीस रन जोड़े। राहुल तेवतिया ने डुप्लेसी को आउट कर आरआर को पहली सफलता दिलाई। तेवतिया यही नहीं रुके और अगले ही ओवर में Suresh Raina को पवेलियन भेजा। सीएसके को दूसरा झटका पहुंचाया। चेन्नई की तीसरी विकेट मोइन अली के रूप में गिरी। दरअसल राजस्थान रॉयल्स फिलहाल पॉइंट्स टेबल में सातवें पायदान पर है। टीम ने ग्यारह मैच खेले हैं और सिर्फ चार में ही जीत दर्ज की है। पिछले तीन मैचों में तो टीम को एक के बाद एक हार नसीब हुई है। टीम को प्लेऑफ की रेस में खुद को जीवित रखना है तो ये मैच हर हाल में जीतना होगा। वैसे टीम के लिए अब सिर्फ मैच जीतना ही काफी नहीं, बल्कि बड़े अंतर से मैच को जीतना जरूरी है ताकि रन रेट को भी सुधारा जा सके। वहीं आपको बता दें, सीएसके का टारगेट अब दो अंक हासिल कर पॉइंट्स टेबल में टॉप टू में फिनिश करने पर होगा। चेन्नई यूएई के मैदान पर लगातार सात मैच जीत चुकी है और बहुत ही बढ़िया लय में है। प्लेऑफ से पहले टीम को ड्रेस रिहर्सल का एक शानदार मौका भी मिला है। वहीं आपको बता दें, आरआर ने टीम में आज पांच बदलाव किए। Shivam Dube, David Miller, Glenn Phillips, Akash Singh और मयंक मार्कंडे को प्लेइंग इलेवन में शामिल किया है। वहीं आपको बता दें दोस्तों, आज चेन्नई सुपर किंग के लिए ऋतुराज गायकवाड़ की तूफानी पारी के चलते सीएसके के फैंस को काफी मजा आया होगा। दरअसल आपको बता दें, ऋतुराज ने साठ गेंदों पर एक सौ एक रन जड़े। वहीं उसके बाद Ravindra Jadeja मैदान पर आए तो उन्होंने भी गेंदबाजों का जमकर स्वागत किया और पंद्रह गेंदों पर बत्तीस रनों की तूफानी पारी खेल अपने टीम को रनों से योगदान दिया। खैर, अब ऐसे में देखना काफी दिलचस्प होगा कि राजस्थान एक सौ नब्बे के रन रेट को कैसे चेस कर पाती है। आपको क्या लगता है, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।